Namskar dosto, swagat है आपका हमारे चैनल में। मेरा नाम है Rishi और आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं बिहार सरकार की तरफ से जारी की गई पांच नई अपडेट के बारे में। दोस्तों, बिहार सरकार की तरफ से जो है पांच नई अपडेट यहाँ पे जारी की गई है, जो कि आपके लिए यहाँ पे महत्वपूर्ण हो सकता है। आपको जो है इसके बारे में जानकारी होना जरूरी है। सबसे पहला जो अपडेट है दोस्तों, वो आप लोगों का यहाँ पे कृषि इनपुट अनुदान आवेदन को लेकर आ रही है। दूसरा जो अपडेट है दोस्तों, आप लोगों का नल जल योजना ऑनलाइन को लेकर आ रही है। इसी प्रकार से दोस्तों यहाँ पे जो है पांच अलग अलग अपडेट यहाँ पे जारी की गई है। तो पांचों अपडेट के बारे में हम आपको यहाँ पे जानकारी देने वाले हैं, तो वीडियो को पूरा लास्ट तक का देखते रहिए। उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे रेड कलर सब्सक्राइब दबा कर हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए इस वीडियो को जितना उसके शेयर कीजिए ताकि और भी लोग को जानकारी मिल सके। चलिए शुरू करते हैं अपना आज के वीडियो।
तो सबसे पहले दोस्तों हम बात करते हैं अपनी पहली अपडेट के बारे में। तो जो पहला अपडेट है दोस्तों वो यहाँ पे जो है दाखिल खारिज से रिलेटेड है। बहुत दिन पहले जो यहाँ पे बिहार सरकार की तरफ से घोषणा किया गया था कि दाखिल खारिज जब भी आप करवाइएगा तो आप लोगों का जो ज़मीन का नक्शा होगा वो जो यहाँ पे बदल दिया जाएगा, यानी कि जहाँ का भी यहाँ पे दाखिल खारिज होगा उस जगह का जो है पूरा नक्शा में जो है यहाँ पे बदलाव कर दिया जाएगा। यानी कि अब जो है आप लोगों का ज़मीन के साथ साथ जो नक्शा होता है उसका भी दाखिल खारिज किया जाएगा। तो यहाँ पे दोस्तों उसी के बारे में अभी अपडेट जारी किया गया है कि यहाँ पे पुख्ता व्यवस्था राज्य सरकार दाखिल खारिज अधिनियम में करने जा रही है संशोधन। अब दाखिल खारिज में नाम के साथ नक्शे में भी बदलाव, यानी कि आप लोगों का जो ज़मीन का नक्शा होगा, जैसे कि मान लीजिए दोस्तों कि कोई प्लॉट जो है यहाँ पे पाँच या दस एकड़ का है, उसमें जो है कोई एक एकड़ खरीदता है तो यहाँ पे होगा क्या कि जो पाँच एकड़ या फिर दस एकड़ का जो यहाँ पे ज़मीन था उसमें जो है एक एकड़ का एक अलग से जो है नक्शा तैयार कर दिया जाएगा और जो बचा हुआ खेत रहेगा उसमें भी आप लोग का जो है एक अलग से नक्शा तैयार कर दिया जाएगा। यानी कि अब जो है अलग से आप लोगों का जो ज़मीन होगा, जो भी ज़मीन का दाखिल खारिज होगा उसका नक्शा जो है उसमें भी यहाँ पे जो है बदलाव किया जाएगा। यहाँ पे जानकारी दिया जा रहा है दोस्तों कि राज्य में भूमि विवादों को कम करने के लिए सरकार कुछ महत्वपूर्ण पहल करने जा रही है। इसके तहत अब दाखिल खारिज में जमीन के नए मालिक के नाम के साथ ही अब इसके नक्शे में भी बदलाव होगा, यानी नाम और नक्शा दोनों का एक ही साथ मोटेशन होगा, दाखिल खारिज होगा। अगर कोई व्यक्ति जमीन की रजिस्ट्री कराता है तो दाखिल खारिज में उसका नाम प्लॉट नंबर के साथ ही उस जमीन का नक्शा भी नए रूप से जो है तैयार करके दिया जाएगा। जैसा कि मैंने आपको समझा दिया दोस्तों कि किस तरीके से जो यहाँ पे नक्शा बनने वाला है उसके बारे में मैंने आपको जानकारी दे दिया है। तो उसी के बारे में यहाँ पे जो अपडेट बताया गया है कि अब अगर आप जो है ज़मीन का रजिस्ट्री करवाते हैं तो आप लोगों का नाम के साथ साथ आप लोगों का जो यहाँ पे प्लॉट होगा उसका जो आप लोगों का नक्शा होगा वो भी अलग से बनाकर एक अलग जो है प्लॉट संख्या के साथ आपके नाम के साथ जो यहाँ पे बनाकर दे दिया जाएगा। तो ये जो है यहाँ पे अपडेट किया गया है बिहार सरकार की तरफ से। हालांकि जो ये अपडेट है अभी जो यहाँ पे लागू नहीं हुआ है, यहाँ पे सर्वे के बाद जो है यह अपडेट यहाँ पे लागू किया जाएगा। उसके बाद दोस्तों हम बात करते हैं अपने दूसरे अपडेट के बारे में। तो दूसरा जो अपडेट है दोस्तों वो जो यहाँ पे नल जल योजना ऑनलाइन को लेकर आ रही है। यहाँ पे आप देख पाओ दोस्तों बताया जा रहा है कि ऑनलाइन दिखेगा कितने घरों में है नल का कनेक्शन, यानी कि दोस्तों अब जो नल जल योजना है उसको जो यहाँ पे ऑनलाइन कर दिया गया है। आप ऑनलाइन पता कर सकते हैं कि किस घर में जो है कितना कनेक्शन दिया गया है। साथ में बहुत सारे कामों में जो है यहाँ पे आसानी होगी, इसीलिए जो इसको ऑनलाइन कर दिया गया है। अब ये किस प्रकार से हुआ है वो भी हम आपको यहाँ पे बता देते हैं। तो यहाँ पे जानकारी दिया जा रहा है दोस्तों कि हर घर नल का योजना के अंतर्गत ग्रामीण वार्ड में कितने घरों में कनेक्शन दिया गया है और कहाँ तक पाइपलाइन बिछाई गई है, इसकी जानकारी भी ऑनलाइन मिलेगी। यानी कि यहाँ पे जो है इसकी जानकारी ऑनलाइन कर दी जाएगी। इसका जो मॉनिटरिंग होता है, इसका जो यहाँ पे देखरेख होता है, उसके लिए जो है इसको ऑनलाइन कर दिया गया है, जिससे पता चल सके कि किस घर में जो है कितना यहाँ पे कनेक्शन गया हुआ है, कहाँ तक जो है कनेक्शन गया हुआ है, ये सारा जानकारी जो है यहाँ पे पता चल सकेगा। तो इसलिए जो है अब यहाँ पे नल जल योजना को यहाँ पे ऑनलाइन कर दिया गया है। अब दोस्तों हम बात करते हैं अपने तीसरी अपडेट के बारे में। तो जो तीसरा अपडेट है वो निकल के आ रही है प्रीपेड मीटर के बारे में। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि बिहार सरकार ने पहले यहाँ पे घोषणा किया था कि बिहार में जो है प्रीपेड मीटर लगाए जाएंगे, तो उसी के बारे में यहाँ पे जानकारी दिया जा रहा है कि अब जो है अगर आप शहरी क्षेत्र से आते हैं तो आप जो है प्रीपेड मीटर के लिए आवेदन कर सकते हैं और अपने घर में जो है प्रीपेड मीटर लगवा सकते हैं। प्रथम चरण में जो है बिहार के जो शहरी क्षेत्र के सभी उपभोक्ता को वर्तमान मीटर को स्मार्ट प्रीपेड मीटर में जो है बदला जा रहा है। यानी कि अगर आपके घर में जो है पहले वाला पुराना मीटर है तो आपका जो मीटर होगा उसको जो है बदल दिया जाएगा। और ये जो है प्रथम चरण यहाँ पे चल रहा है, जिसमें कि यहाँ पे सिर्फ अभी जो है यहाँ पे शहरी क्षेत्र में काम होने वाला है और दूसरे चरण में आप लोग का जो ग्रामीण क्षेत्र होगा उसमें भी यहाँ पे जो ये काम किया जाएगा। तो इसका क्या क्या लाभ होता है, किस प्रकार से आप यहाँ पे लगवा सकते हैं, इसके बारे में जो यहाँ पे पूरी जानकारी दी गई है। साथ में यहाँ पे प्रीपेड मीटर के लिए एक नया जो यहाँ पे आप लोगों का ऐप भी लॉन्च कर दिया गया है, बिहार बिजली स्मार्ट मीटर ऐप। अगर आप इस ऐप को यहाँ पे डाउनलोड करते हैं तो क्या क्या आप लोगों को लाभ मिल सकता है, ये सारी जानकारी जो यहाँ पे दी गई है। तो अगर आप जो इस पे प्रॉपर वीडियो देखना चाहते हैं कि ये जो प्रीपेड मीटर है ये है क्या, किस प्रकार से इसमें आप लोगों को लाभ होगा, किस प्रकार से आप लगवा सकते हैं, जो नया यहाँ पे आप लोगों का ऐप लॉन्च किया गया है उस ऐप में आप लोगों को क्या लाभ हो सकता है, तो आप लोग यहाँ पे कमेंट कर दीजिए। मैं जो है एक प्रॉपर वीडियो इस पर बना दूंगा, जिससे कि आप लोगों को जो है स्मार्ट प्रीपेड मीटर जो है इसके बारे में जो है पूरी जानकारी मिल जाएगी। अब दोस्तों हम बात करते हैं अपने अगले अपडेट के बारे में। तो अगला जो अपडेट निकल के आ रही है दोस्तों वो निकल के आ रही है बाढ़ क्षति के बारे में। दोस्तों यहाँ पे बिहार सरकार की तरफ से घोषणा किया गया है कि बाढ़ क्षति में जिसका भी पशु का नुकसान हुआ होगा उनको जो है तीस हजार रुपये का मुआवजा दिया जाएगा। यहाँ पे दोस्तों ये नहीं बताया गया कि सिर्फ एक पशु या फिर दो पशु पर दिया जाएगा या फिर कितने पशु पर दिया जाएगा। यहाँ पे ये बताया गया कि जिसका भी पशु का नुकसान होता है यानी कि पशु का क्षति होता है उनको जो है तीस हज़ार रुपया मुआवजा के रूप में दिया जाएगा। यहाँ पे मैं आपको थोड़ा सा जानकारी देता हूँ। यहाँ पे देख लीजिए, बताया जा रहा है पशुपालन विभाग बाढ़ के दौरान पशु की क्षति होने पर मुआवजे के रूप में तीस हज़ार रुपये का भुगतान करेगा। इसके लिए जिला पशुपालन अधिकारी पशुपालकों से बेहतर समन्वय स्थापित कर उन्हें सहायता प्रदान करेंगे। यानी कि आप लोगों का जो जिला पशुपालन अधिकारी होते हैं वो आप लोगों को जो ये लाभ देंगे। ये बातें शनिवार को कन्फेड की समीक्षा बैठक में पशु एवं मत्स्य संसाधन मंत्री मुकेश सहनी ने कही। तो इस तरीके से दोस्तों यहाँ पे जो है मुकेश सहनी जो है उन्होंने जो यहाँ पे घोषणा कर दिया है कि आप लोगों का अगर पशु का यहाँ पे जो क्षति होता है तो आप लोगों को जो है तीस हज़ार रुपये यहाँ पे दिया जाएगा। हो सकता है दोस्तों यहाँ पे जो दुधारू पशु होंगे उनके लिए आप लोगों को जो है तीस हज़ार रुपये यहाँ पे दिया जाएगा। तो इस तरीके से यहाँ पे जो अपडेट जारी किया गया है, अगर आप जो इसके बारे में ज़्यादा जानकारी लेना चाहते हैं तो आज के आप किसी भी पेपर को देख लीजिए, आपको यहाँ पे जानकारी मिल जाएगा। अब दोस्तों हम बात करते हैं अपनी अंतिम अपडेट के बारे में। तो लास्ट जो अपडेट निकल के आ रही है दोस्तों वो निकल के आ रही है कृषि इनपुट अनुदान के बारे में। बहुत सारे लोग यहाँ पे कमेंट कर रहे थे, बहुत सारे लोग पूछ रहे थे कि कृषि इनपुट अनुदान का आवेदन जो है अभी तक शुरू नहीं हुआ है। जो मई महीने में यास तूफान के कारण यहाँ पे नुकसान हुआ था उसमें जो 16 जिले का नाम जोड़ा गया था उसका आवेदन जो है कब तक शुरू किया जाएगा। तो यहाँ पे दोस्तों अभी जो है जानकारी दिया जा रहा है कि अभी जो है आप लोगों का आवेदन जो यहाँ पे शुरू नहीं होने वाला है, क्योंकि यहाँ पे जो आप लोगों का पैसा होता है वो आप लोगों का जो है आपदा प्रबंधन विभाग की तरफ से जो है जारी किया जाता है और जब तक पैसा यहाँ पे जारी नहीं होता है तब तक जो है आप लोगों का आवेदन शुरू नहीं होता है। तो इसीलिए जो है यहाँ पे अभी आप लोगों का आवेदन नहीं हो रहा है कि आप लोगों का जो पैसा है वो आपदा प्रबंधन विभाग की तरफ से जारी नहीं किया गया है। अभी जो है किसानों को कुछ दिन और इंतजार करना होगा, उसके बाद जो यहाँ पे आप लोगों का आवेदन शुरू किया जाएगा। यहाँ पे उसी के बारे में जो है जानकारी दिया गया है। अगर आप इसको पढ़ना चाहते हैं तो मैं जो है टेलीग्राम में डाल दूंगा, वहाँ पर जाकर जो है इसको पढ़ सकते हैं। इसमें जो है पूरी जानकारी दी गई है। जो यहाँ पे इंपॉर्टेंट था मैंने आपको यहाँ पे जानकारी दे दिया है कि अभी जो है आवेदन का कुछ भी तिथि यहाँ पे जो जारी नहीं किया गया है कि कब से आप लोगों का आवेदन होने वाला है। सिर्फ ये बताया गया कि जब तक यहाँ पे पैसा आप लोगों का जारी नहीं होता है तब तक जो यहाँ पे आवेदन शुरू नहीं किया जाएगा। तो इस प्रकार दोस्तों यहाँ पे जो कुछ अपडेट जो है बिहार सरकार की तरफ से यहाँ पे निकल के आ रही थी, कोई ना कोई अपडेट जो है आपके लिए यहाँ पे महत्वपूर्ण हो सकता है।
आशा करते हैं दोस्तों कि हमने आपको जानकारी दे दिया है कि किस प्रकार से जो है पांच नई अपडेट यहाँ पे बिहार सरकार की तरफ से लागू की गई है। इस अपडेट से आप लोगों को क्या-क्या लाभ हो सकता है और क्यों आप लोगों के लिए जो ये अपडेट महत्वपूर्ण है। आशा करते हैं कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए इस वीडियो को, सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को, साथ ही शेयर कीजिए इस वीडियो को ताकि और भी लोगों को जानकारी मिल सके। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो, तक के लिए धन्यवाद।